तो आज हम लोग थ्योरम पढ़ेंगे tensors पर। जो स्टार्टिंग थ्योरम होगा वो कुछ एलिमेंट्री टाइप के थ्योरम है on the algebra of tensors. So let us start theorem number one. Theorem number one देखिए यही वाला है, this is the theorem number one. और थ्योरम नंबर का स्टेटमेंट हम लोग का है sum sum and difference of two tensors of the same type is again a tensor of the same type. बहुत सिंपल स्टेटमेंट है कि दो tensors अगर हैं और दोनों सेम टाइप के हैं तो उनका सम और उनका डिफरेंस दोनों ही टेंसर होगा उसी तरह का। So let us prove this theorem. Let us prove this theorem. So first of all let A I1 I2 dot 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 IR J1 J2 dot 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 JS and B is equals to P1 P2 dot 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 PR superscript में, और सबस्क्रिप्ट में मान लो लिखते हैं Q1 Q2 dot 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 QS be two tensors, be two tensors each of the type of the type, दोनों मिक्स टेंसर है और दोनों का टाइप है हम लोग का आर कोमा एस। आर हम लोग का रैंक हो गया कॉन्ट्रावेरिएंट के लिए और एस हम लोग का रैंक है कोरेस्पॉन्डिंग टू कोवेरिएंट टेंसर। और चूंकि दोनों हम लोग के tensors हैं, then we have the following law of transformation. So हम लोग का ट्रांसफॉर्मेशन इस तरह से होगा। सबसे पहले ट्रांसफॉर्मेशन हम लोग लिखते हैं ए के लिए, तो A dash I one I two dot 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 I R superscript में, और सबस्क्रिप्ट में लिखेंगे J one J two dot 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 J S will be equals to A superscript में लिखते हैं alpha one alpha two dot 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 up to alpha R, subscript में लिखते हैं beta one beta two dot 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 beta S. Into हम लोग अब पार्शियल डेरिवेटिव्स को इनटू करेंगे।
तो हमारे पार्शियल डेरिवेटिव्स इस तरह से आएँगे, del x dash I one by del x alpha one into del x dash I two by del x alpha two dot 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 del x dash I R by del x alpha R. यहाँ पर आई का लास्ट वाले टर्म में आई का सबस्क्रिप्ट हम लोग का आर है। उसी तरह से और कुछ पार्शियल डेरिवेटिव्स इंटू होंगे, उनको मैं लिख रहा हूँ del x beta one by del x dash J one into del x beta two by del x dash J two dot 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 dot. इसमें जो लास्ट फैक्टर होगा वो होगा del x beta S by del x dash J S. तो अगर, अगर यहाँ ध्यान से देखोगे आप तो आप देख सकते हो कि जो कोवेरिएंट कंपोनेंट्स हैं इधर beta one, beta two, beta S right side में और लेफ्ट में हम लोग का J one, J two, J S, इनके कोरेस्पॉन्डिंग हम लोग का ये सारे के सारे पार्शियल डेरिवेटिव्स इंटू हुए हैं, यहाँ से लेकर के यहाँ तक के पार्शियल डेरिवेटिव इंटू हुए हैं। और उसी तरह से हम लोग का जो यहाँ पर let me write it will be beta one, उसी तरह से जो कॉन्ट्रावेरिएंट के कोरेस्पॉन्डिंग जो हम लोग सफिक्सेस यूज़ किए हैं I one से लेकर I R तक लेफ्ट साइड में और राइट साइड में अल्फ़ा वन से लेकर अल्फ़ा are तक, उनके लिए हम लोग इन सारे पार्शियल डेरिवेटिव्स को इंटू इंटू किए हैं। ये तो डिफिनेशन में है। ए हम लोग का एक्चुअली मिक्स टेंसर है। A is nothing but a mix tensor, it is a mixed tensor.
अब यही law of transformation tensor B में भी होगा। सो, इस पे हम लोग देख सकते हैं कि बी में भी हम लोग का सेम ट्रांसफॉर्मेशन होने वाला है इस बी में। तो इसके लिए भी हम लोग लिखेंगे अभी इसी तरह का लॉ ऑफ ट्रांसफॉर्मेशन। अच्छा, इसमें देख लीजिए कि P1, P2, PR, Q1, Q2, QS जो हम लोग सफिक्सेस यूज किए हैं, तो इन सफिक्सेस के जगह पर हम लोग दूसरा सफिक्स भी यूज कर सकते हैं, क्योंकि अल्टीमेटली इन सफिक्सेस का वेरिएशन एक से लेकर के एन तक है। तो टेंसर के हिसाब से अगर हम लोग कहीं पर ए आई लिख दिए, suppose suppose we are writing A I, A चलो सुपरस्क्रिप्ट में आई लिख दिए या ए अल्फा लिखे और बोल रहे हैं कि ये एक टेंसर है, या बोल रहे हैं कि ये एक टेंसर है, तो दोनों में कोई अंतर नहीं है, क्योंकि दोनों में ही हम लोग का ये अंडरस्टूड रहता है कि आई का वेरिएशन एक से लेकर के एन तक रहेगा, या अल्फा रहे तो अल्फा का भी वेरिएशन एक से लेकर के एन तक रहेगा। और इसलिए हम लोग का सुपरस्क्रिप्ट में और सबस्क्रिप्ट में जो वेरिएबल लिख रहे हैं वो बहुत ज़्यादा मैटर नहीं करता है अगर अलग-अलग लिख रहे हैं तो। ओके, तो इस रिजल्ट को हम लोग इक्वेशन नंबर वन मान लेते हैं, call it equation number one. इसी तरह से हम लोग बी का भी लॉ ऑफ ट्रांसफॉर्मेशन को लिख रहे हैं। तो बी के लिए लॉ ऑफ ट्रांसफॉर्मेशन हम लोग का इस टाइप से आएगा। देखो, B dash I one I two dot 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 I R superscript में, और सबस्क्रिप्ट में हम लोग का हो जाएगा J one J two dot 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 J S left side में इक्वल्स टू बी, यहाँ पर हम लोग का होगा, मान लेते हैं जो वहाँ पर लिखे हैं उसी को लिखेंगे। तो पिछले पेज में हमने लिखा था यहाँ पर alpha one alpha two alpha R और बीटा वन बीटा टू करते करते बीटा एस तक। तो सुपरस्क्रिप्ट में ही हम लोग लिखेंगे alpha one alpha two dot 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 alpha R और फिर beta one beta two dot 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 beta S into, अब मल्टीप्लाई करना है पार्शियल डेरिवेटिव्स को, तो पार्शियल डेरिवेटिव्स अल्टीमेटली यही पार्शियल डेरिवेटिव्स होंगे जो हम लोग इक्वेशन नंबर वन में जो पार्शियल डेरिवेटिव्स हैं, तो उन्हीं को यहाँ पर मैं लिखता हूँ। तो देखिए आ, सबसे पहले यहाँ शुरू करते हैं del x dash I one by del x alpha one, अगला वाला होगा del x dash I two by del x alpha two dot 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 करते हुए लास्ट फैक्टर इस ऑर्डर में आ गया हम लोग का del x dash I R by del x alpha R into, इसी तरह से जो कोवेरिएंट वेक्टर के कोरेस्पॉन्डिंग जो पार्शियल डेरिवेटिव्स इनटू होंगे वो इस तरह से होंगे del x beta one by del x dash J one into del x beta two by del x dash J two dot dot dot, इसमें जो लास्ट फैक्टर होगा वो होगा del x beta S by del x dash J S. अब इसको हम लोग इक्वेशन नंबर टू मान लेंगे और सिंपली हम लोग अब निकालते हैं let us adding. So let us apply addition of the equation number one and two. तो ऐसा करने से हम लोग को क्या मिलेगा, हम लोग को ये रिजल्ट मिलने वाला है। देखो लेफ्ट साइड हम लोग को मिल जाएगा A dash I one I two dot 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 I R, subscript में J one J two dot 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 J S plus B dash I one I two dot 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 I R in the superscript and in the subscript हम लोग को लिखने पड़ेंगे J one J two dot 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 J S is equals to, right side हम लोग लिख रहे हैं अब, तो it is A alpha one alpha two dot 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 up to alpha R beta one beta two dot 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 beta S plus B alpha one alpha two dot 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 alpha R beta one beta two dot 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 beta S. और जो पार्शियल डेरिवेटिव्स हैं वो कॉमन है तो उनको कॉमन करके मैं नीचे लिखता हूँ। देखो del x dash I one by del x alpha one plus del x dash I two by del x alpha two, यहाँ पर बीच में इनटू होगा, तो इनटू डॉट नेक्स्ट वाला हम लोग का ऑब्वियसली आएगा del x dash I three by del x alpha three dot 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 the last factor आएगा हम लोग का इसमें del x dash I R by del x alpha R. ये हमारे हो गए कॉन्ट्रावेरिएंट के कोरस्पॉन्डिंग पार्शियल डेरिवेटिव्स, और कोवेरिएंट के कोरस्पॉन्डिंग जो पार्शियल डेरिवेटिव्स हैं ये सारे के सारे ये भी कॉमन है दोनों इक्वेशंस में, तो उनको मैं नीचे लिख रहा हूँ del x beta one by del x dash J one into del x beta two by del x dash J two, ऐसे ही डॉट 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 करते करते हम लोग आ जाएगा del x beta S by del x dash J S. और इस तरह से आप देख सकते हो कि हम लोग को जो वेक्टर यहाँ पर मिला, ये वाला vector, this is the sum of two tensors, दो टेंसर्स का सम। तो सम ऑफ टेंसर जो मिला वो भी अगर देखोगे तो ये भी हम लोग का इस लॉ ऑफ ट्रांसफॉर्मेशन को फुलफिल कर रहा है। लॉ ऑफ ट्रांसफॉर्मेशन को कैसे फुलफिल कर रहा है हम लोग जान रहे हैं, तो हम लोग इन पार्शियल डेरिवेटिव से उसको जान रहे हैं। हम लोग कौन से पार्शियल डेरिवेटिव्स उनको जान रहे हैं, तो देखो ये वाला जो पार्शियल डेरिवेटिव है इधर, ये हम लोग का कॉन्ट्रावेरिएंट वेक्टर के लिए होता है, और नीचे वाले जो पार्शियल डेरिवेटिव्स मैंने इनटू में लिखे हैं यहाँ पर, ये पार्शियल डेरिवेटिव्स इनको अगर देख रहे हो तो इन पार्शियल डेरिवेटिव्स को देख के हम लोग ये कंक्लूड कर सकते हैं कि अल्टीमेटली जो दो टेंसर्स का सम है, किनका सम है, ये, ये वाला सम, ये वाला सम ये टेंसर लॉ ऑफ ट्रांसफॉर्मेशन को फुलफिल कर रहा है। तो इसलिए हम लोग अब कंक्लूड कर सकते हैं, this implies the sum with sum A I one I two dot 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 I R J one, ये वन है, J one J two dot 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 J S plus B, इसको भी हम लोग लिखे हैं I one I two dot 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 I R J one J two dot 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 J S. तो इसको हम लोग अलग-अलग वेरिएबल भी लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है ऐसे। तो अगर इसको हम लोग बोल रहे हैं suppose this is equals to sum C I one I two dot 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 I R J one J two dot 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 J S, this is a mixed tensor of the type, किस टाइप का है, तो वही टाइप का है आर कॉमा एस टाइप का ही है, जिस टाइप का टेंसर ए और बी था। So this proves that the sum of two tensors of the same types is again a tensor of the same type. यानी कि दो टेंसर्स का सम भी वैसा ही होगा, लेकिन सम होने के लिए यहाँ पर एक आवश्यक है कि जिनका हम लोग सम करेंगे उनका टाइप सेम होना चाहिए, यानी कि कॉन्ट्रावेरिएंट रैंक और कोवेरिएंट रैंक दोनों का सेम होना चाहिए। इसी तरह से हम लोग अगर नेक्स्ट थ्योरम प्रूव करते हैं, suppose we are laying, uh, difference of two tensors of the same type is again a tensor of the same type. तो इसमें ज़्यादा कुछ अंतर नहीं है। देखो इसी थ्योरम को हम लोग उसमें कन्वर्ट कर सकते हैं। तो let us move on to the theorem number two. तो थ्योरम नंबर टू में हम लोग इसी से बना, मैं इसी में लिख दे रहा हूँ। So let me write theorem number two. तो थ्योरम नंबर टू हम लोग का मान लो ये थ्योरम नंबर टू है तो थ्योरम नंबर टू में कहाँ कहाँ चेंज होगा? यहाँ पर ये हम लोग सम के लिए किए हैं, पहला वाला थ्योरम तो थ्योरम वन है तो रहने दो इसी में। तो डिफरेंस के लिए अगर करना है तो इक्वेशन वन और टू को रहने देंगे। और यहाँ पर जो हम लोग किए हैं, अप्लाई किए हैं वन और टू को जोड़े हैं, बस यहाँ पर हम लोग डिफरेंस ले लेंगे। तो difference of two tensor is again a tensor, अगर ये थ्योरम प्रूफ करना है तो आप इस स्टेप के बाद आप सिंपली यहाँ अप्लाई कर दो। क्या अप्लाई करोगे? वन माइनस टू, और इस तरह से आपको क्या मिलेगा? आपको यहाँ पर डिफरेंस मिलेगा और यहाँ पर भी एक डिफरेंस मिलेगा आपको माइनस का, और बाकी सब जगह सेम होगा। मतलब यहाँ माइनस हो जाएगा आपको एक जगह और एक यहाँ पर माइनस हो जाएगा, और बाकी सारे टर्म्स सेम होंगे। और उसके बाद लास्ट कंक्लूजन में हम लोग को बस यहाँ पर प्लस का जगह माइनस को लिख देना है, और इतना लिखने के बाद एक और कंक्लूजन और लाइन जोड़ देना है। उसमें क्या जोड़ना है? Thus difference of two tensors of the same type is again a tensor of the same type. तो इस तरह से हम लोग कंक्लूजन इसमें लिख देंगे कि दो दो टेंसर्स हैं, दोनों का टाइप सेम है, तो उनका डिफरेंस भी एक टेंसर होगा और उसका टाइप भी वही होगा जो पेरेंट टेंसर्स में था। तो इस तरह से हम लोग ये प्रूफ कर सकते हैं कि sum of two tensors and difference of two tensors of the same type is again a tensor of the same type. तो ये थ्योरम कंप्लीट होता है। इस वीडियो में इतना ही है। Thank you.